Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Anubha और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं aam ki launji या मुरब्बे की रेसिपी, जिसको मैंने बिना तेल के बनाया है। इसमें एक भी बूंद मैंने ऑयल नहीं डाला है। इसे आप महीनों और सालों स्टोर कर सकते हैं बिना फ्रिज के। कैसे स्टोर करेंगे उसका तरीका मैं बताऊंगी। सो, मैंने लिए हैं आधा किलो आम कच्चे और आम को पहले हम अच्छे से वॉश करेंगे। सो, आपको चार से पाँच बार आम को अच्छे से वॉश कर लेना है और हाथों से इसे रगड़ रगड़ के साफ़ करना और इसके बाद फिर एक कॉटन के कपड़े से आम को पोंछ लें। पीलर की हेल्प से या नाइफ़ की हेल्प से हम आम को छीलेंगे। आम छीलने के बाद क्या करेंगे, आम को कट करेंगे। सो आम के जो टुकड़े हैं वो हमें इक्वल साइज़ के ही रखने हैं, छोटे बड़े नहीं करने हैं, नहीं तो पकने में टाइम लगेगा। और इसमें जो गुठली होती है उसको हम निकाल देंगे बस। हाँ, उसका जो गूदा है उसके आसपास उसको अपन को अच्छे से निकाल लेना है। सो ये देखिए, इस साइज़ के मैंने सारे टुकड़े करे हैं, एकदम पतले या मोटे नहीं करे। सारे आम छील के कट कर लिए हैं। अब हम जाएंगे गैस की तरफ और गैस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में हम ऑयल वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, डायरेक्ट जो कटे हुए आम हैं उनको डाल देंगे। गैस का फ्लेम फुल रखेंगे। फुल फ्लेम पर हम जो ये मुरब्बा है या लौंजी है वो बनाएंगे। सो आम की क्या है, थोड़ी सी नमी निकल जाएगी, इसके लिए आम को हल्का सा फुल फ्लेम पर चला देंगे। तो चारों तरफ फैलाना है इस तरीके से। मैंने लगभग पाँच मिनट तक आम को भूना है डायरेक्ट कढ़ाई में। और अब मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी। तो आधा किलो आम में मैं डेढ़ सौ ग्राम शक्कर मिला रही हूँ। ये इसके लिए एकदम परफेक्ट है शक्कर, ना तो ये बहुत ज़्यादा मीठा होगा और ना इसमें बहुत खट्टा सा रहेगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इतनी शक्कर डालने में। शक्कर को अच्छे से आम के साथ मिलाना है। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे शक्कर को मेल्ट होने देंगे और चारों तरफ से शक्कर को मिला देंगे। अगर आप हाई फ्लेम रखेंगे तो शक्कर जल जाएगी, थोड़ा सा टाइम लगेगा शक्कर मेल्ट होने में, लेकिन शक्कर मेल्ट हो जाएगी। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें मैं मिला रही हूँ थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ी सी कुटी हुई इलायची। तो दो इलायची के इलायची पाउडर है और आठ से दस काली मिर्च को मैंने कूट लिया था और मिला दिया था। इनसे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो इसे अच्छे से मिला देने के बाद अब हम इसमें थोड़े से मसाले और मिलाएंगे। तो आप अगर चाहें तो इसमें तीखेपन के लिए थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल सकते हैं कूट के, और आपको नहीं डालनी है हरी मिर्च कूट के तो लाल मिर्च सूखी हुई डाल सकते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर थोड़ा सा और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ कलर के लिए। मैं तीखेपन के लिए कुछ भी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे घर में हैं वो खाएंगे इसको इसलिए। लेकिन आप अगर तीखा खाते हैं तो मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। अब देखिए ये शक्कर हल्की सी मेल्ट हो गई है, लेकिन अभी पूरे तरीके से मेल्ट नहीं हुई शुगर। तो ये सारी चीज़ें हम आ, मिला देने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको बिल्कुल धीमी आंच पर पकाएंगे। तो देखिए एक उबाल आएगा, इसमें उबाल आ जाएगा। उबाल आ जाने के बाद फिर हम इसको ढककर कुक करेंगे। तो ये देखिए, और हाँ याद रहे कि पानी हमें बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है इस रेसिपी में, नहीं तो रेसिपी ख़राब हो जाएगी। वेट करेंगे, शक्कर मेल्ट होगी। तो देखिए शक्कर एकदम पानी जैसी हो गई है और अब हम इसे ढक्कन की हेल्प से ढककर पकाएंगे। पाँच मिनट हो जाने के बाद ढक्कन हटाएंगे। ढक्कन हटा के देखिए जो आम है उनने भी हमारा पानी छोड़ दिया है और पकाते रहेंगे हम इसे। ये रेसिपी बनाने में हमें पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लगेगा और इतने में आपकी रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए उबाल आ रहा है शक्कर में। अब हम इस स्टेज में थोड़ा सा काला नमक मिलाएंगे टेस्ट को बढ़ाने के लिए। आप सादा नमक भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा एक दो पिंच। और अब हम फिर से ढककर कुक करेंगे जिससे कि इसका जो पानी है वो थोड़ा सा सोख हो जाए और जो आम है वो गल जाए पूरे तरीके से। तो ये देखिए चाशनी चेक करेंगे, हाँ, एकदम परफेक्ट चाशनी है। चाशनी को हमें बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, हल्का सा थिकनेस रखेंगे जिससे कि थोड़ा सा जो आम का वो है रस टाइप का है वो रहेगा मुरब्बे में, तो वो खाते टाइम पे अच्छा लगता है क्योंकि कई बार हम पराठा वगैरह उससे भी खा लेते हैं। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और ये देखिए कितनी बढ़िया रेसिपी बनी है। आई होप आपको पसंद आई होगी।